जय हिंद दोस्तों, आप सभी लोगों का हमारे द पढ़ाई करो चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, कल हमने सिंधु घाटी सभ्यता का ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन किया था, पार्ट वन किया था। आज हम पार्ट टू करेंगे, ठीक है। तो आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स देखेंगे। कल हमने ट्वेंटी फाइव तक देख लिया था, तो ट्वेंटी फिफ्थ के बाद अब ट्वेंटी सिक्स देखते हैं। क्वेश्चन है कि the unique structure in Mohenjodaro was. Mohenjodaro में सबसे यूनिक स्ट्रक्चर क्या था? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा बाथिंग पूल, ठीक है। बाथिंग पूल जो है सबसे यूनिक स्ट्रक्चर था। अगर इसकी मेजरमेंट की बात करें तो आपका 11.88 मीटर जो है इसकी लंबाई थी, और इसकी जो चौड़ाई है 2.43 मीटर, और इसका जो गहराई है, डेप्थ है 1.01 मीटर, ठीक है। और इसका जो फ्लोर था वो पक्की ईंटों से बना हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि in which of the following Indus valley sites the famous bull seal was found, यानी निम्नलिखित में से इंडस वैली साइट्स का कौन सा इंडस वैली साइट जो है सिंधु घाटी सभ्यता का, तो वहाँ पे आपको जो है सब फेमस बहुत चर्चित जो है सांड वाला मोहर मिला था, ठीक है। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा हड़प्पा। ये हड़प्पा में मिला था और ये कुबड़ा हो सांड था। तो इसका मतलब वहाँ पे क्या ये शो करता है, ये शो करता है कि ये स्ट्रॉन्ग और एनर्जेटिक है, ठीक है। एनर्जेटिक और, अ, जो है वहाँ पे स्ट्रॉन्ग था, स्ट्रॉन्ग बुल था, ठीक है। और उसके साथ ही शायद आपको जो है वहाँ पे अगर इसकी बात करें कौन सा शेप था, तो ये रेक्टेंगुलर शेप में था, ठीक है। ये चौकोर शेप में था। और ये कब पाया गया, तो लगभग 2450 से लेके 2200 बीसी का जो है इसको बताया जाता है कितना पुराना है ये सील, ठीक है, मुहर। उसके बाद नेक्स्ट अब हम देखेंगे which of the following Indus valley civilization sites was located on the Iranian border, यानी ईरान की सीमा के पास निम्नलिखित में से कौन सा इंडस वैली सिविलाइजेशन है सिंधु घाटी सभ्यता जो ईरान के सीमा के पास है, ठीक है। तो ये आपका आंसर हो जाएगा सुत कंगेडोर। ये आपका ईरान के पास है और अगर बात करें तो 480 किलोमीटर है मकरान के पश्चिम में, ठीक है। और ये अभी बोल बलूचिस्तान का पार्ट हो गया अब, ठीक है। और यहाँ पे अगर बात करें कि ये कहाँ का रास्ता था जाने का, तो ये गुजरात से मेसोपोटामिया के बीच में पड़ता था, यानी गुजरात से हमें मेसोपोटामिया उन लोगों को पहुँचना होता था तो ये सुत कांगेडोर से होके जाते थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, in which of the following Indus valley sites the The cemetery R thirty seven was found. तो ट्वेंटी नाइन का आपका आंसर हो जाएगा हड़प्पा यानी सी, ठीक है। तो वहाँ पे क्या हुआ था कि लगभग ऐसे देखा जाए तो इंडस वैली में आपका जो है पचपन ऐसे जो है मुर्दा या फिर कहें कब्रगाह पाया गया, ठीक है। और जो सबसे फेमस रहा है वो दो रहा है, एक आपका आर थर्टी सेवन, ठीक है, कब्रगाह, और दूसरा आपका जो है एच। क्यों आर थर्टी सेवन तो ऐसे एच से कम है, और अगर एच का बात करें, ठीक है, तो वहाँ पे क्या था कि लगभग दो सौ लोगों को एक ही जगह दफनाया हुआ था, ठीक है, दो सौ लोगों को एक ही जगह दफनाया हुआ था, जो माना जाता है कि ये रेस्ट्रिक्टेड सेमेट्री है। और ऐसा माना जाता है, जो हमारे स्कॉलर्स हैं उन लोगों का कहना है कि ये एक ही परिवार के शायद सभी लोग हैं जो हड़प्पा के समय में यहाँ पे दफनाया गया था। नेक्स्ट है कि which of the following is the most common motif of the Indus seal. Sindhu घाटी के समय में जो है निम्नलिखित में से कौन सा है जो आम तौर पे मुहर पे किस जानवर का मतलब यूज किया जाता था? तो आपका आंसर हो जाएगा थर्टी का डी, यूनिकॉर्न। यूनिकॉर्न जो है उस समय का काफ़ी पवित्र जानवर माना जाता था, तो लोग जो है मुहर पे यूनिकॉर्न को सबसे ज़्यादा यूज करते थे मुहर पे, ठीक है। नेक्स्ट है कि the dockyard at Lothal was well connected with the river, ठीक है, जो लोथल का बंदरगाह था वो किस नदी से कनेक्टेड था? तो आपका थर्टी वन का आंसर आपका हो जाएगा, थर्टी वन का आंसर आपका हो जाएगा, अरे यार। नेक्स्ट है कि the dockyard at Lothal was well connected with the river, ठीक है, जो लोथल का बंदरगाह था वो किससे, किस नदी से कनेक्टेड था? तो ये आपका भोगवा नदी से है, ठीक है, तो आंसर हो जाएगा बी, भोगवो। नेक्स्ट है कि the Indus valley civilization people traded with the, ठीक है, तो जो सिंधु घाटी सभ्यता के समय लोग थे वो किसके साथ व्यापार करते थे, ठीक है, तो इसका आंसर है आपका मेसोपोटामियंस लोगों के साथ जो है ये लोग व्यापार करते थे, ठीक है, मेनली अगर बात करें तो उनके साथ करते थे। और इनको जो है इंटर लगभग मेलुहा एंड मेसोपोटामिया, मेलुहा क्या है कि मेलुहा नाम था इंडस एरिया का, ये पुराना नाम है मेलुहा, ठीक है, मेलुहा जो है याद रखिएगा ये मे-, अ, indus valley civilization का जो हो गया, इंडस एरिया का जो सिंधु क्षेत्र था उसको मेलुहा बोला जाता था, ये पुराना नाम है। अब नेक्स्ट है कि which of the following was unknown in Indus valley civilization, यानी निम्नलिखित में से ऐसा कौन चीज़ है जिससे लोग अनजान थे, सिंधु घाटी सभ्यता के लोग अनजान थे, कौन सा है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा थर्टी थ्री का बी। ठीक है, उस समय क्या था कि दाल से लोग जो है अनजान थे। ठीक है, बाकी वो किसको किसको जानते थे, तो वो गेहूँ को जानते थे, जौ को जानते थे, शीशम को जानते थे, सरसों को जानते थे, मटर को जानते थे, ये सब जो है इसका एविडेंस मिला। ठीक है, अगर राइस की बात करें तो आपका लोथल और रंगपुर में मिला है। ठीक है, और अगर हम बात करें कॉटन का, तो कॉटन का भी मिला है। कॉटन का क्या मिला, कहाँ मिला, तो मोहनजोदाड़ो में मिला था। ठीक है, तो अनाज हो गया, मछली हो गया और किसी जानवर का मीट वगैरह हुआ, तो ये सब हड़प्पा लोगों का खाना था। तो लेकिन वो लोग क्या है कि दाल से अनजान थे, दाल के बारे में नहीं जानते थे। नेक्स्ट है कि which type of seals was the most popular in Harappan culture, है ना, यानी किस तरीके का जो मुहर है हड़प्पा culture में, हड़प्पा संस्कृति में मतलब पॉपुलर था, फेमस था, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी, क्वाड्रेट। ठीक है, चकोर वाला मोहर जो है सबसे ज़्यादा उस समय में जो है हड़प्पा में फेमस था। नेक्स्ट है कि remains of horse wares have been found from, ठीक है, जो घोड़ा का अवशेष है वो कहाँ से प्राप्त हुआ है, तो थर्टी फाइव का आंसर हो जाएगा आपका सुरकोटदा। ये सुरकोटदा में आपको मिला था लगभग दो हज़ार बीसी। ठीक है, बताया जाता है कि हॉर्स का जो अवशेष है ये दो हज़ार बीसी का है। ठीक है, और ये नाइनटीन सेवेंटी फोर में इसका जो है खोज हुआ था, किसका, सुरकोटदा का जो एक्सकावेशन हुआ था, खोज हुआ था। ठीक है, और इसको जो है किसने ही किया था, तो इसके खोज करता था जेपी जोशी। सुरकोटदा साइट को खोज करता जेपी जोशी और उन्नीस सौ चौहत्तर में। ठीक है, उसके साथ ही जेपी जोशी के साथ ए के शर्मा भी थे। ठीक है, तो आंसर हो गया आपका सुरकोटदा। नेक्स्ट है कि in which of the following Indus valley civilization sites the cotton piece was found. ठीक है, यानी निम्नलिखित में से सिंधु घाटी सभ्यता साइट का अगर बात करें तो कौन सी जगह है जहां कॉटन मिला था, किस साइट पे मिला था, तो इसका थर्टी सिक्स का आपका आंसर हो जाएगा मोहनजोदाड़ो। ठीक है, मोहनजोदाड़ो का जो अगर हम बात करें तो उस समय में मोहनजोदाड़ो में ये चीज़ पाया गया था कॉटन का, वहीं से इसका ये मिलता है कि हड़प्पा ये मोहनजोदाड़ो जो है, और ये कौन यूज करते थे लोग, उसको एक्सपोर्ट भी किया करते थे। ठीक है, और उसके साथ ही अगर बात करें कि कैसे मिला था, तो ये एक कपड़ा था, एक चांदी का फूलदान था, और उसका कवर था, चांदी का फूलदान का कवर था, उसमें जो है कुछ चिपका हुआ वस्त्र मिला है जो कॉटन का है, ठीक है। तो इस तरीके से हमें मोहनजोदाड़ो से प्राप्त हुआ और इसके लिए आप NCERT का क्लास सिक्स में पढ़ सकते हैं, history में ये चीज़ क्लियर दिया हुआ है। नेक्स्ट है कि which of the following was unknown in Indus valley civilization, है ना, यानी इनमें से कौन सा सिंधु घाटी सभ्यता के लोग जो है इसमें से कौन सी चीज़ों से अनजान थे। तो इसका आंसर हो जाएगा कंस्ट्रक्शन ऑफ पिलर्स, यानी सी नंबर, ठीक है। सी नंबर में लोग जो है काफ़ी अनजान थे <clears throat> क्योंकि पिलर के बारे में वो लोग नहीं जानते थे, ठीक है। बाकी कुआँ जानते थे और आर्चेज हो गया, तीर वीर वो भी जानते थे, ड्रेनेज सिस्टम उनका पता ही है कि बहुत अच्छा था, तो ड्रेन्स के बारे में तो जानते ही थे, लेकिन पिलर के बारे में नहीं जानते थे। तो चलिए नेक्स्ट है thirty eight, which of the following Indus valley civilization sites provides the evidence of fire altars, ठीक है। कहाँ पे जो है वेदिका मिली थी, ठीक है, कहाँ पे यज्ञ करने वाला वेदिका आपका किस सिंधु घाटी सभ्यता के साइड से आपको वहाँ पे साक्ष्य मिला हुआ है यज्ञ करने वाला वेदिका का। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका कालीबंगन। कालीबंगन से जो है आपको वेदिका मिला हुआ था। इसके अलावा और क्या-क्या मिला वहाँ से? वहाँ से आपको खेत का जो हल होता है वो मिला है, ठीक है, और ऊँट का हड्डी भी मिला है, ठीक है, और उसके साथ ही जो है वहाँ पे कब्रगाह मिला है। कैसा वाला? गोल वाला और रेक्टेंगुलर शेप वाला, यानी चकोर वाला और गोल वाला, ये आपका वहाँ पे कब्रगाह मिला है। और फिर वैदिक जो हो गया अल्टर्स, ये तो मिला ही था। और उसके साथ ही जो है जहाँ पे बोला जाता है कि वहाँ पे साथ ही साथ रिचुअल बाथिंग, ठीक है, वहाँ पे जो है लोग मतलब नहाते थे पूजा पाठ करने से पहले, वो चीज़ भी वहीं से मिला आपको कालीबंगन से। चलिए नेक्स्ट है कि the earliest evidence of agriculture in Indian subcontinent was has been obtained from, ठीक है, बात हो रही है कि इंडियन सबकॉन्टिनेंट में, भारतीय उपमहाद्वीप में जो है किस जगह में सबसे पहले एग्रीकल्चर की शुरुआत की गई, कहाँ से ये प्राप्त हुआ इसका साक्ष्य, तो ये आपका हो जाएगा मेहरगढ़, ठीक है। मेहरगढ़ में आपका जो है कृषि करने का जो सबसे पहले साक्ष्य वहीं से मिला है और लगभग ये छः हज़ार पाँच सौ बीसी से पहले की, पहले का ही बताया जाता है। और यहाँ पे किस किस चीज़ की खेती मेनली किया जाता था, मेनली की बात हो रही है, तो आपका गेहूँ हो गया और जौ हो गया, ठीक है। उसके साथ ही जो वहाँ पशु भी पाले जाते थे, कौन-कौन से पशु अगर बात करें तो आपका भेड़ हो गया, ठीक है, और बकरी हो गई मेन। और ये तो पता ही है कि एक आदमी मिला था लेटा हुआ, जिसमें बकरी उसको जो है मरने के बाद जो है उसके साथ बकरी दफनाया हुआ था, तो ये भी आपको मेहरगढ़ में मिला। लेकिन इसमें दो एक क्वेश्चन बहुत ही <clears throat> कॉमन है अगर ये पूछे कि भाई फसल जो है सबसे पहले आ, फसल जो है कहाँ पे आ, मतलब स्टार्ट किया गया, ठीक है, तो अगर बात करें कि खेती का अगर बात किया जाए, खेती प्रॉपर खेती आपका मेहरगढ़ हो गया, लेकिन पहला बार जो फसल कहाँ उगाया गया, इसका साक्ष्य कहाँ मिला था, तो ये आपका सुलेमान और किरथर की पहाड़ी पे मिला था, ठीक है, तो ये याद रखिएगा। अगर कह देगा कि पहले बार फसल कहाँ उगाया गया तो सुलेमान और किरथर की पहाड़ी। अगर कह दे कि प्रॉपर तरीके से या फिर कि कृषि की शुरुआत कहाँ से हुई है, इसका साक्ष्य कहाँ से मिला है, तो ये आपका मेहरगढ़ हो गया, ठीक है। एंड नेक्स्ट है कि which of the following was not worship by Indus valley people, है ना। फोर्टी में ये हो गया कि पूछ रहा है कि इनमें से कौन से भगवान हैं या फिर कौन से मतलब किस चीज़ का वहाँ पे पूजा नहीं किया जाता था इंडस वैली में, ठीक है। <clears throat> सिंधु घाटी सभ्यता के लोग इसमें से कौन सी चीज़ है जिसकी पूजा नहीं करते थे, तो पहला है शिवा। तो शिवा आपको जो है, शिवा की अगर हम बात करें तो शिवा वहाँ पे साक्ष्य मिला है। क्यों? क्योंकि वहाँ का एक सील मिला हुआ था, ठीक है, पशुपति का एक मुहर मिला हुआ था और उसमें जो है तीन फेस बना हुआ है, मेल है वो, ठीक है, तीन फेस बना है किसी पुरुष का, किसी पुरुष भगवान का, और उसमें प्लस योग का पोस्चर में बैठे हुए हैं और उनके आसपास अगर बात करें चारों तरफ जो है राइनो का है, यानी बारहसिंगा चारों तरफ हो गया, और उनके राइट साइड जो तीन पुरुष हैं, उन पुरुष जो हैं उनका तीन फेस बना हुआ है, तो उनके राइट साइड क्या है, वो आपका है भैंस का है, ठीक है, और एक हाथी भी है, हाथी और भैंस जो है उनके राइट साइड बना हुआ है उस भगवान का, और टाइगर जो हो गया वो लेफ्ट साइड है, ठीक है। तो इस तरीके से मतलब ये एक टाइप से लॉर्ड शिवा का ये मूर्ति है, तो इसलिए शिव जी का तो मिला हुआ था, ठीक है। अब नेक्स्ट है आपका कि पीपल, तो पीपल का हमने पीपल वहाँ पाया गया है, ठीक है, तो यानी पीपल का वहाँ पे मिला हुआ था, ठीक है। उसके बाद फिर पीपल का भी लोग पेड़ कर, पूजा करते थे। तीसरा है कि मदर गॉडेस, तो मदर गॉडेस का भी वहाँ पे मिला था, ठीक है, क्योंकि मदर गॉडेस की अगर हम बात करें तो आपका मदर गॉड मदर गॉडेस जो हो गई वो वहाँ पे खिलौना मिला था, टेराकोटा मिला हुआ था, उसमें फ़ोटो बना हुआ था, एक मतलब अर्धनग्न फिगर बना हुआ था एक महिला का, ठीक है, जो एनर्जी यानी शक्ति और मदर गॉडेस ये दोनों का वहाँ पे उसका शो होता है उससे। तो इसमें ये बताया गया था कि भाई ये जो है यही संसार को चला रही है, मदर गॉडेस का मिला हुआ था, ठीक है। तो आपका आंसर हो जाएगा विष्णु, लेकिन विष्णु का वहाँ पे कोई साक्ष्य नहीं मिला है, ठीक है, विष्णु का आपका कोई साक्ष्य नहीं मिला है, तो इसलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि the excavation at Chanhudaro was directed by, ठीक है, जब चन्हुदाड़ो का खोज हुआ था तो उसका डायरेक्टर कौन था, ठीक है, किसने इसे निर्देशित किया था, तो 41 का आंसर आपका हो जाएगा जे एच मैके, ठीक है। जे एच मैके ने इसका जो है उस समय वो डायरेक्टर थे और इसका खोज किसने किया था, तो एन जी मजुमदार ने चांदोदाड़ो का खोज किया था, ठीक है। नेक्स्ट है कि a granary outside to citadel was found at, ठीक है। तो ये आपका आंसर हो जाएगा मोहनजोदाड़ो, यानी एक अन्नागार है ना, अन्नागार पाया गया, किस साइड पे पाया गया है, तो ये आपका मोहनजोदाड़ो में जो है नगर का चार तरफ अन्नागार पाया गया, जहाँ पे लोग क्या करते थे, वहाँ पे खेती होती होगी या फिर जो भी हो अनाज वहाँ पे जमा करते थे लोग, ठीक है। तो ये वहाँ पे पाया गया। मोहनजोदाड़ो की बात करें तो दो ही उसमें मेन है, एक गार्नरी हो गया यानी अन्नागार और एक आपका हो गया ग्रेट बाथ, ठीक है, यानी महान स्नानागार। ये दो चीज़ ही आपको मोहनजोदाड़ो में मेनली पाया गया है, सबसे ज़्यादा फेमस रहा है। चलिए नेक्स्ट है कि which of the following sites of Harappan culture gives evidence of sindoor. निम्नलिखित में से हड़प्पा संस्कृति में कौन सा ऐसा जगह है जहाँ पे सिंदूर का साक्ष्य मिला है? तो इसका आंसर हो जाएगा नौसेरो, ठीक है। नौसेरो में जो है आपका वहाँ पे सिंदूर का साक्ष्य मिला हुआ है और ये कहाँ पे है, तो ये मेहरगढ़ से लगभग छः किलोमीटर दूर है, ठीक है। <clears throat> तो इसका आंसर हो गया आपका ये। नेक्स्ट है आपका कि Indus valley civilization site Manda is situated near the bank of, ठीक है, मांडा किस नदी के किनारे, जो सिंधु घाटी सभ्यता की साइट है मांडा, और वो किस नदी के किनारे स्थित है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका चिनाब। ये चिनाब नदी के किनारे जो है आपका मांडा स्थित है, ठीक है। और अगर ये की बात करें तो पीर पंजाल श्रेणी के पास ही होता है जम्मू कश्मीर, ठीक है, मांडा आपका जम्मू कश्मीर में है। चलिए नेक्स्ट है कि the archaeological finding from Alamgirpur in Meerut district reflect the, ठीक है, जो हमारा मेरठ, मेरठ जिला के आलमगीरपुर में आर्कियोलॉजिकल ने जो पाया है, तो वो किस काल के हैं, किस चीज़, किस पीरियड के हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा ये हड़प्पा पीरियड के हैं, ठीक है। तो 45 का आंसर हो गया ए, ठीक है। नेक्स्ट है कि in which of the following site has a pre Harappan settlement not been found, ठीक है, इनमें से कौन सा ऐसा जगह जो पूर्व हड़प्पा काल जहाँ पे नहीं पाया गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा हड़प्पा। हड़प्पा में जो है पूर्व हड़प्पा काल नहीं पाया गया, जबकि मोहनजोदाड़ो, कालीबंगन, धोलावीरा ये सब में जो है पाया गया है। नेक्स्ट है कि the director general of archaeological survey of India at the time of the excavation of Harappan site was, तो यानी कि उस समय कौन निर्देशक थे एएसआई का, यानी आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, ठीक है, इंडिया के जो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया था, तो उसका उस समय डायरेक्टर कौन थे जब हड़प्पा का खोज हो रहा था, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा जॉन मार्शल, ठीक है। उस समय जो है जॉन मार्शल वहाँ के डायरेक्टर जनरल थे और ये लगभग इनका कार्यकाल की बात करें तो 1902 से वो 1928 तक रहे, ठीक है। और कब ये इंडस वैली उनके फोकस में आया अगर उसकी बात करें तो 1921 में ये जो है इंडस वैली का उन्होंने खोज करवाया, उनके निदेशन में मतलब खोज हुआ, ठीक है। तो इसका तो हड़प्पा का, तो इसका आंसर आपका हो गया ये किन्ने दयाराम साहनी ने किया था, ठीक है। अब नेक्स्ट है कि the most suitable name of Indus valley civilization is, तो इंडस वैली सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे सुटेबल नाम कौन सा है सबसे ज़्यादा, तो ये आपका है हड़प्पा सिविलाइजेशन, ठीक है। तो हड़प्पा सिविलाइजेशन जो है सबसे सुटेबल नाम है, क्यों? क्योंकि सबसे ज़्यादा साइट जो है Indus valley civilization में बात करें तो हड़प्पा का पाया गया है और ऊपर से ये एक नगरीय व्यापारिक सभ्यता या सेंटर था कहें तो, ठीक है, व्यापार का ये सेंटर था इसलिए। नेक्स्ट है कि a clay model of plough has been found from, ठीक है। तो अगर क्ले मॉडल यानी कहाँ पे, यहाँ पे कहाँ पर जो है एक मिट्टी का खिलौना कहें, ठीक है, मिट्टी का खिलौना टाइप में जो है एक हल पाया गया, ये कौन सा जगह है, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा बनावली, ठीक है। और बनावली जो है आपका वहाँ पे कहाँ पे है बनावली, तो ये आपका जो हरियाणा के फतेहाबाद ज़िले में है, ठीक है। पहले इसका नाम था वनवाली। अगर बनावली पूछा जाए कि कौन से नदी के किनारे है तो ये आपका सरस्वती नदी के किनारे है। And the next is in the excavations of Harappan sites bones of camels have been found at, ठीक है, यानी हड़प्पा का साइट का ऐसा कौन सा खोज करता, कहाँ पर खोजने के मतलब खोजने के दौरान जो है आपको कैमल्स का बोन्स मिला हुआ था, ऊँट का हड्डी मिला था, तो इसका हमने पहले ही पढ़ा था, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका कालीबंगन, ठीक है। तो चलिए, thank you so much guys, please आप मेरे वीडियो को like comment share and subscribe ज़रूर करें और प्लीज़ अगर कोई एडवाइस देना हो, सजेशन देना हो तो प्लीज़ आप मुझे दें, ठीक है। Thank you so much, जय हिंद।